जय हिंद दोस्तों, रश्मि के किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चोको banana muffins की रेसिपी। ये muffins हम चाय के जो यूज़ एंड थ्रो वाले कप होते हैं कागज़ के, उसमें बनाएंगे और इन्हें मैं कढ़ाई में बनाकर दिखाऊंगी। तो चलिए देखते हैं इसे किस प्रकार बनाया जाता है। चोको banana muffins बनाने के लिए हमें चाहिए एक केला, एक cup Maida, पाव कप चीनी, आप चाहे तो ज़्यादा ले सकते हैं, एक चम्मच cocoa powder, एक अंडा, थोड़ा सा वैनिला एसेंस, एक चम्मच baking powder और थोड़ा सा नमक। और ये मैंने यहाँ पर पाव कप घी लिया है, आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर चीनी थोड़ी कम इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि हम केले का इस्तेमाल इसमें कर रहे हैं। आप चाहे तो ज़्यादा चीनी डाल सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक मिक्सर का जार लिया है, उसमें ये अंडा मैंने डाल दिया, इसमें चीनी डाल दे, इन्हें अच्छे से मिक्सर में मिला ले। ये देखिए इस तरह से। जो मैंने केला लिया था उसके इस तरह से मैंने टुकड़े कर लिए हैं, इन्हें भी मैं मिक्सर में डाल दूंगी और वैनिला एसेंस इसमें ऐड करें और ये घी डाल दिया। अब फिर से मिक्सर को चलाकर इनकी अच्छे से पेस्ट बना ले। ये देखिए इस तरह से। अब इसी में ही मैं एक कटोरी Maida डाल रही हूँ, एक चम्मच baking powder डाल दी मैंने और चुटकी भर नमक। इसे मिक्सर में चलाकर लिया है मैंने। ये देखिए इस तरह से ये केक का बैटर हमें मिल गया है। अब यहाँ पर मैंने जो cocoa powder ली थी इसी में मैं इसमें से आधा मिश्रण निकाल लूँगी और इसे अच्छे से मिला लूँगी। ये केक का मिश्रण आपको ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा दूध मिला लें और इसे थोड़ा पतला कर लें। ये देखिए इस तरह से। अब बाकी का बचा हुआ मिश्रण भी मैंने दूसरी कटोरी में निकाल लिया है। अब हम इसे कप में डालेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये कप लिए हैं चाय के, जो छोटे साइज़ के होते हैं वो। इस मिश्रण में छः से सात cup cakes बन जाएंगे। अब इन कप को मैं अंदर से तेल की सहायता से ग्रीसिंग कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने गैस पर कढ़ाई रखी थी पहले ही गर्म होने के लिए। अब इन कप में मैं ये मिश्रण डालूंगी। एक एक चम्मच पहले बनाना का फ्लेवर वाला मिश्रण डालें और उसके ऊपर एक एक चम्मच चॉकलेट वाला मिश्रण डालें। इन कप को हमें आधा ही भरना है, तो हर एक कप में दो चम्मच आप मिश्रण डालोगे तो ये आधा भर जाएगा। अब इन्हें इस तरह से टैप कर लें। अब इन कप को मैं इसी प्लेट के साथ कढ़ाई में रखूँगी।
यहाँ पर कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। नीचे मैंने स्टैंड रख दिया था। अब इसके ऊपर मैं इस प्लेट के साथ ही ये कप्स रख रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से इन्हें ठीक से सेट कर ले। और अब इन कप को हम ढककर 25 से 30 मिनट तक मध्यम आंच पर बेक करेंगे। ये देखिए 25 मिनट हो चुके हैं। एक बार इन्हें चेक करते हैं हम। चाकू या टूथपिक की सहायता से इन्हें चेक करें कि केक बन चुका है कि नहीं। इस तरह से ये देखिए, ये बहुत अच्छे से साफ निकल चुका है। तो ये केक बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये केक बन चुके हैं और पूरे ऊपर तक कप केक जैसे बन चुके हैं। आप इन्हें ठंडा होने के बाद ही इसमें से निकालें, ये बहुत आसानी से निकल जाएंगे। तो आप भी ज़रूर बनाकर देखिए ये चोको banana muffins और मुझे ज़रूर बताइए कैसे बने थे। और मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे। जय हिंद।